हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज एंड आप सभी लोग का welcome है हमारे और आपके यूट्यूब चैनल LUCKY RJ में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दिनेश त्यागी सर ने हाल ही में एक नए पोर्टल यानी कि एक नए जन सेवा केंद्र की शुरुआत की है। अगर दोस्तों आप सभी लोग को दिनेश त्यागी सर के बारे में पता नहीं है तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं, Dinesh Tyagi sir common service centre यानी कि सीएससी के पूर्व एमडी थे। अब दोस्तों उन्होंने सीएससी को छोड़ दिया है। अब उन्होंने अपने नए स्टार्टअप की शुरुआत की है एंड एक नए जन सेवा केंद्र की शुरुआत की है, जिसमें कि दोस्तों आप सभी लोग को काफ़ी सारे गवर्नमेंट Services, प्राइवेट Services देखने को मिल जाती है। जिसमें कि अगर मैं Services की बात करूं तो birth certificate, death certificate, income certificate, caste certificate, bank CSP, Ayushman card, e stamp की सर्विस, ये तमाम सारे Services, गवर्नमेंट Services आप सभी लोग को देखने को मिल जाती है। जिस पोर्टल का नाम है दोस्तों बीएलएस सेवा पोर्टल। इसके रिलेटेड दोस्तों मुझे काफी सारे सीएससी वीएलई का कमेंट आ रहा था कि दिनेश त्यागी सर ने जो बीएलएस सेवा पोर्टल को स्टार्ट किया है उसमें कौन कौन सी Services है, रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करना है, काम किस प्रकार से करना है, इसके बारे में एक पूरा वीडियो चाहिए। वीडियो प्रॉपर बीएलएस सेवा पोर्टल के बारे में होने वाला है कि इसमें कौन कौन से Services हैं, किस प्रकार से आप सभी लोग को काम करना है। एंड दोस्तों बीएलएस सेवा पोर्टल की एक सबसे बड़ी खास बात मुझे ये लगती है कि जैसे अगर आप सभी लोग कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो यानी कि सीएससी वीएलई हो तो आप सभी लोग को एक पोर्टल दिया जाता है डिजिटल सेवा का, एंड वहां पे आप सभी लोग को वॉलेट में रिचार्ज करना पड़ता है, तभी जाके दोस्तों आप सभी लोग किसी भी Services का फायदा उठा पाते हो। लेकिन दोस्तों बीएलएस सेवा पोर्टल में आप सभी लोग को पे लेटर की सुविधा मिल जाती है, यानी कि दोस्तों जैसे आप सभी लोग का रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा, बीएलएस सेवा पोर्टल का यूजर आईडी एंड पासवर्ड मिल जाएगा, तो दस हजार रुपए तक का आप सभी लोग का वॉलेट में रिचार्ज बीएलएस सेवा पोर्टल के माध्यम से किया जाएगा। सभी लोग को शुरुआती दोस्तों वॉलेट में कोई भी रिचार्ज नहीं करने हैं, दस हजार रुपए का वॉलेट में पैसा आएगा, आप सभी लोग उसी पैसे से Services कर सकते हो एंड लोगों को फायदा दे सकते हो। कौन कौन से सीएससी वीएलई को बीएलएस सेवा पोर्टल का यूजर आईडी एंड पासवर्ड लेना चाहिए, तो चलिए दोस्तों इस कमाल के वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोग को बीएलएस सेवा की ऑफिशियल पोर्टल का लिंक मिल जाएगा। डायरेक्ट दोस्तों आप सभी लोग इस वेबसाइट पे आ जाओगे। इस पोर्टल में दोस्तों गवर्नमेंट की बहुत सारे Services दी गई हैं, साथ ही साथ आप रियल लाइफ में यूज होती है वे सारे Services कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे Services की बात करूँ तो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे कॉमन जो Services होती है जो आम लोग बहुत ज़्यादा डिमांड करते हैं, caste certificate, income certificate, domicile certificate, birth certificate, death certificate, labour registration, ये सारे Services आप लोग बहुत ही आसानी से बीएलएस सेवा पोर्टल के साथ कर सकते हो। तो मैं और Services की बात करूँ तो यहाँ पे आप सभी लोग आयुष्मान कार्ड बना सकते हो, आईआरसीटीसी का एजेंट बन सकते हो, पासपोर्ट की सर्विस, पैन कार्ड में आप सभी लोग को दोनों ही प्रकार की Services देखने को मिल जाती है, यूटीआई भी आप सभी लोग को देखने को मिल जाएगा और एनएसडीएल भी आप सभी लोग को देखने को मिल जाएगा। सबसे कॉमन बात है AEPS यानी कि आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम आप सभी लोग को देखने को मिल जाएगी। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों आप सभी लोग को बैंक सीएसपी देखने को मिल जाएगा। आप सभी लोग दिनेश त्यागी सर की बीएलएस सेवा पोर्टल में ज्वाइन करते हो यानी कि इसका जन सेवा केंद्र ओपन करते हो तो इसमें दोस्तों गवर्नमेंट से लेके प्राइवेट सेक्टर की जितने भी सारे Services हैं जो कि दोस्तों आमतौर पर लोगों को काफी ज्यादा डिमांड होती है, वे सारे Services को बहुत ही आसानी से कर सकते हो।
अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं कि बीएलएस सेवा पोर्टल में आप सभी लोग किस प्रकार से रजिस्टर्ड करोगे। चलिए इसके बारे में हम सभी लोग जान लेते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बीएलएस सेवा की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। डायरेक्ट दोस्तों आप सभी लोग इस वेबसाइट पे आओगे, यहाँ पे आप सभी लोग को ऑप्शन देखने को मिलेगा न्यू registration का। आप लोग न्यू registration के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आप सभी लोग को कुछ पॉपअप दिखाया गया है कि अभी यहाँ पे registration स्टार्ट किया गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप अपना नाम डालोगे, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालोगे एंड सबमिट करोगे। यहाँ पे आप सभी लोग को पूरा हिंदी में नेम को टाइप करना है, अपने फादर का नेम पूरा टाइप करना है, जेंडर यहाँ पे आप सभी लोग को सिलेक्शन कर लेना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, पैन कार्ड का नंबर एंड आधार कार्ड का नंबर डालना है। बाद दोस्तों रूरल से हो या अर्बन से उसको आप सभी लोग को सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट का यहाँ से सिलेक्शन करना है, तहसील का सिलेक्शन करना है, ब्लॉक का सिलेक्शन करना है, ग्राम पंचायत का सिलेक्शन करना है, विलेज का सिलेक्शन करना है। यहाँ पे आप सभी लोग को अपना पिन कोड का नंबर डाल देना है। साथ ही साथ यहाँ पे आप सभी लोग का जो सीएससी सेंटर है उसका पूरा एड्रेस डाल देना है। डॉक्यूमेंट में दोस्तों आप सभी लोग को पैन कार्ड डालने की जरूरत पड़ेगी, आधार कार्ड को अपलोड करना पड़ेगा, कैंसिल चेकबुक को अपलोड करना पड़ेगा। साथ ही साथ अगर आप सभी लोग के पास कोई भी शॉप है तो आप सभी लोग को इनसाइड और आउटसाइड दोनों का ही फोटो यहाँ पे आप सभी लोग को मर्ज करके अपलोड करना है। साथ ही साथ अगर आप सभी लोग के पास कोई भी एजुकेशन सर्टिफिकेट है, यानी कि अगर आप सभी लोगों ने टेंथ क्लास पास आउट किया हुआ है, ट्वेल्थ क्लास पास आउट किया हुआ है, तो उसको भी यहाँ पे आप सभी लोग को डाल देना है। दोस्तों यहाँ पे आप सभी लोगों से कुछ डिटेल्स मांगे जाएंगे। अगर आप सभी लोग के पास प्रिंटर है तो आप येस कर सकते हो, अन्यथा नो कर सकते हो। अगर दोस्तों आप सभी लोगों के पास लैपटॉप है या डेस्कटॉप है उसको यहाँ पे सिलेक्शन करने के लिए बोला जा रहा है तो आप अपने कैटेगरी के हिसाब से चूज करोगे, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करोगे एंड रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे। जैसे आप सभी लोग रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, एप्लीकेंट की सारी डिटेल्स यहाँ पे ओपन हो जाएगी एंड कौन कौन से Services के लिए कितना चार्ज किया जा रहा है उसकी सारी लिस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। एक हजार रुपए का registration फी आप सभी लोग को लगता है, साथ ही साथ सिक्योरिटी डिपॉजिट भी आप सभी लोग को एक हजार रुपया लगता है। लेकिन दोस्तों आप सभी लोग को ये पैसे देख के घबराने नहीं है, क्योंकि ये सारे पैसे आप सभी लोग को रिफंड हो जाएंगे। साथ ही साथ जीएसटी registration फी एक सौ अस्सी रुपए करता है। साथ ही साथ बीएलएस का किट फी आप सभी लोग को फ्री में मिलता है। बहुत सारी चीजें रहती है, मोर्फो मंत्रा, ये सारी चीजें आप सभी लोग को दी जाती है बीएलएस के थ्रू, इतना चार्ज देना पड़ेगा। साथ ही साथ बी टू सी Services के आप सभी लोग को एक हजार रुपए का चार्ज देना पड़ेगा। तो आप सभी लोग को चार हजार दो सौ नाइन्टी वन रुपए का पेमेंट करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों बीएलएस की तरफ से ये बताया जा रहा है कि आप सभी लोग के जो वॉलेट है उसमें दस हजार रुपए का जो वॉलेट रिचार्ज है वो ऑटोमेटिक बीएलएस सेवा कंपनी की तरफ से कर दिया जाएगा। जिसमें कि दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोग को सारे Services के बारे में बताई है, सारे Services आप सभी लोग कर सकते हो। सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि बीएलएस सेवा पोर्टल के बारे में बताइए, इसलिए दोस्तों ये एक डेडिकेट वीडियो था। एंड एक खास बात मैं आप सभी लोग को बता देना चाहता हूँ, ये जो बीएलएस सेवा पोर्टल है ये फिलहाल अभी दिनेश त्यागी सर के द्वारा उत्तर प्रदेश में लॉन्च की गई है एंड बताया गया है कि ऑल ओवर इंडिया में ये बीएलएस सेवा पोर्टल को फैलाया जाएगा, दिनेश त्यागी सर के द्वारा बताया गया है। लेकिन दोस्तों फिलहाल अभी उत्तर प्रदेश लोगों के लिए जन सेवा केंद्र ओपन किया जा रहा है बीएलएस सेवा पोर्टल के माध्यम से। अगर दोस्तों आप सभी लोग उत्तर प्रदेश के व्यक्ति हो तो आप सभी लोग बीएलएस सेवा पोर्टल में एक बार विजिट कर सकते हो।
देख सकते हो। अगर आप सभी लोग को सारी चीज़ें सही रहती है, खुद से अगर आप सभी लोग को सारी चीज़ें सही लगती है तो आप लोग इसका यूजर आईडी एंड पासवर्ड ले सकते हो। मैं आप लोग को फोर्स नहीं करूंगा, आप लोग ले भी सकते हो, नहीं भी ले सकते। Services को देखिए, अगर आप सभी लोग के एरिया में Services की डिमांड है तो आप लोग ले सकते हो। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं कि बीएलएस सेवा पोर्टल के माध्यम से क्या आप सभी लोग को Aadhar Seva Kendra दिया जाएगा। तो मैं बता दूं दोस्तों, दिनेश त्यागी सर के द्वारा यहाँ पे अभी फिलहाल सीएसपी की मांग की जा रही है, यानी कि बैंक सीएसपी आप सभी लोग को बीएलएस सेवा पोर्टल के माध्यम से दे दिया जाएगा। बट दोस्तों अभी Aadhar Seva Kendra की जो बात ये बात हो रही है वो दोस्तों पोर्टल पे अभी तक कोई भी अपडेट नहीं है। मैं भी दोस्तों इन फ्यूचर आप सभी लोग को बीएलएस सेवा पोर्टल के माध्यम से Aadhar Seva Kendra देने की भी प्रक्रिया स्टार्ट की जा सकती है। तो दोस्तों ये एक पूरा डिटेल्स वीडियो था बीएलएस सेवा पोर्टल के माध्यम से। अगर दोस्तों वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो आप लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं दोस्तों और एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।